Hello everyone, welcome to our YouTube channel. आज हम पढ़ेंगे kaksha daswi vishay Hindi, पहली इकाई में पाठ तीसरा, वाह रे हमदर्द। स्वाध्याय। सूचना के अनुसार कृतियाँ कीजिए। पहली कृति है संजाल पूर्ण कीजिए। ये संजाल किस बारे में है? तो मरीज से मिलने के लिए आने वाले लोगों की विशेषताएं और वह क्या-क्या विशेषताएं हैं ये हमें लिखनी है। ये लोग सिर्फ औपचारिकता निभाने आते हैं। दूसरा, इन्हें मरीज से हमदर्दी नहीं होती। तीसरा, मोहल्ले वाले अपनी फुर्सत से आते हैं। और चौथा, ये केवल सूरत दिखाने आते हैं। यह होती है मरीज से मिलने के लिए आने वाले लोगों की विशेषताएं। दूसरी कृति है अंतर स्पष्ट कीजिए। पहले कॉलम में है प्राइवेट अस्पताल और दूसरे कॉलम में है सार्वजनिक अस्पताल। तो प्राइवेट अस्पताल का पहला मुद्दा है, प्राइवेट अस्पताल में अच्छी सुविधाएं होती है, वहीं सार्वजनिक अस्पताल में कई बार सुविधाओं का अभाव होता है। उसके नीचे है प्राइवेट वार्ड और जनरल वार्ड, इन दोनों में क्या अंतर है? तो प्राइवेट वार्ड में मिलने का कोई निश्चित समय नहीं होता, लेकिन जनरल वार्ड में मिलने का निश्चित समय होता है। तीसरी कृति आकृति में लिखिए। यह हमें एक आकृति दी गई है। आकृति का विषय है अस्पताल में आए सोनाबाई के बच्चों की शरारतें। सोनाबाई के बच्चों ने क्या-क्या शरारतें की वह हमें नीचे लिखनी है। एक बच्चा कुर्सी पर चढ़ गया, ये पहली शरारत। दूसरी शरारत है दूसरा बच्चा मेज पर चढ़ गया। तीसरी शरारत, एक लड़का टांग के साथ लटकी थैली पर बॉक्सिंग की प्रैक्टिस करने लगा। और चौथी शरारत, सोनाबाई की छोटी लड़की दवा की शीशी लेकर कथकली डांस करने लगी। चौथी कृति है कारण लिखिए।
पहला वाक्य है, लेखक को अधिक गुस्सा अपनी पत्नी पर आया। क्या कारण हो सकता है इसके पीछे? क्यों लेखक को अपनी पत्नी पर अधिक गुस्सा आया होगा? तो उसके पीछे कारण है, आगंतुक को रोते देखकर लेखक की पत्नी ने उसे कोई रिश्तेदार या करीबी मित्र समझकर टैक्सी वालों को, टैक्सी वाले को किराए के पैसे दे दिए थे, इसलिए लेखक को अपनी पत्नी पर अधिक गुस्सा आया था। दूसरा वाक्य है, लेखक कहते हैं कि मेरी दूसरी टांग उस जगह तोड़ना जहाँ कोई परिचित न हो। ऐसा लेखक क्यों कहते हैं? इसके पीछे कारण है, उस जगह लेखक के परिचित होंगे तो लेखक से समय असमय मिलने आकर तंग करेंगे। पांचवी कृति है, शब्द समूह के लिए एक शब्द लिखिए। और पहला शब्द समूह है वह स्थान जहाँ अनेक प्रकार के पशु पक्षी रखे जाते हैं, उस स्थान को क्या कहते हैं? उसे कहते हैं चिड़ियाघर। दूसरा शब्द समूह है जहाँ मुफ्त में भोजन मिलता है। जहाँ मुफ्त में भोजन मिलता है उसे लंगर कहते हैं, जिसे मराठी में हम भंडारा कहते हैं। छठी कृति है शब्द बनाइए। पहला है दर्द। दर्द प्रत्ययुक्त शब्द और दर्द उपसर्ग युक्त शब्द। दर्द का उपसर्ग युक्त शब्द होता है बे, यानी बेदर्द कह सकते हैं हम। और दर्द को अगर हम प्रत्यय लगाए, प्रत्ययुक्त शब्द बनाए तो वह है नाक, यानी शब्द तैयार हुआ दर्दनाक। दूसरा शब्द है निश्चित, तो उसका उपसर्गयुक्त शब्द और प्रत्ययुक्त शब्द हम लिखेंगे। पहले लिखेंगे उपसर्ग युक्त शब्द अ, शब्द हुआ अनिश्चित, प्रत्ययुक्त शब्द ता, शब्द हुआ निश्चितता। अब हम मुड़ेंगे अभिव्यक्ति की ओर। मरीज से मिलने जाते समय कौन-कौन सी सावधानियां बरतनी चाहिए, लिखिए। प्राय सभी को कभी न कभी मरीजों से मिलने अस्पताल में जाना पड़ता है। मरीज से मिलने जाते समय कुछ सावधानियां बरतना अत्यंत आवश्यक है। मरीज से मिलने जाते समय हमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि हमारी वजह से उसे कोई कष्ट न पहुंचे। बच्चे चुलबुले होते हैं, इसलिए मरीज के पास बच्चों को नहीं लेकर जाना चाहिए।
बीमारी में दवा और पथ्य के साथ मरीज को आराम व अच्छी नींद आवश्यक है। अतः मरीज के पास ज़्यादा देर तक बैठना, ज़ोर ज़ोर से बोलना, मरीज की बीमारी के बारे में नकारात्मक बातें करना आदि उचित नहीं है। जहाँ तक हो सके मरीज का उत्साह बढ़ाना चाहिए। अस्पताल में डॉक्टर मरीज को उसकी आवश्यकता के अनुसार दवाएं देते हैं, इसलिए मरीज से देसी नुस्खे आजमाने की बातें नहीं करनी चाहिए और न ही डॉक्टर की दवा के बारे में रोगी के मन में किसी तरह का भ्रम पैदा करना चाहिए। यह सावधानियां हमें बरतनी चाहिए। आगे है भाषा बिंदु। भाषा बिंदु में पहली कृति है, निम्नलिखित वाक्यों में आए हुए संज्ञा शब्दों के शब्दों को रेखांकित करके उनके भेद लिखिए। पहला वाक्य है, सोनाबाई अपने चार बच्चों के साथ आई। इस वाक्य में दो शब्द रेखांकित किए गए हैं। तो पहला रेखांकित किया गया शब्द है सोनाबाई, जो व्यक्तिवाचक शब्द है, और दूसरा शब्द यह रेखांकित किया गया है इस वाक्य में बच्चों, जो जातिवाचक है। दूसरा वाक्य, गाय बहुत दूध देती है। इस वाक्य में रेखांकित किया हुआ पहला शब्द है गाय, जो जातिवाचक है, और रेखांकित किया हुआ दूसरा शब्द है दूध, जो द्रव्यवाचक है। तीसरा वाक्य, मैं रोज ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ। इस वाक्य में रेखांकित किया हुआ पहला शब्द है ईश्वर, जो एक जातिवाचक है, और दूसरा रेखांकित किया हुआ शब्द है प्रार्थना, जो भाववाचक है। चौथा वाक्य है, सैनिकों की टुकड़ी आगे बढ़ी। इस वाक्य में रेखांकित किया हुआ पहला शब्द है सैनिकों, जो जातिवाचक है, और रेखांकित किया हुआ दूसरा शब्द है टुकड़ी, जो समूहवाचक है। पांचवा वाक्य, सोना चांदी और भी महंगे होते जा रहे हैं। इस वाक्य में रेखांकित किया हुआ शब्द है सोना चांदी। सोना चांदी एक द्रव्यवाचक शब्द है।
छठा वाक्य है, गोवा देख मैं तरंगायित हो उठा। इस वाक्य में रेखांकित किया हुआ शब्द है गोवा, जो व्यक्तिवाचक शब्द है। सातवां वाक्य, युवकों का दल बचाव कार्य में लगा था। युवकों का दल बचाव कार्य में लगा था। इस वाक्य में पहला रेखांकित किया हुआ शब्द है युवकों, जो एक जातिवाचक शब्द है। इस वाक्य में दूसरा रेखांकित किया हुआ शब्द है दल, जो एक समूहवाचक शब्द है। इसी वाक्य में तीसरा और एक रेखांकित किया हुआ शब्द है कार्य, जो भाववाचक है। आठवां वाक्य, आपने विदेश में भ्रमण तो कर लिया है। इस वाक्य में रेखांकित किया हुआ पहला शब्द है विदेश, जो एक जातिवाचक शब्द है। दूसरा शब्द है भ्रमण, जो भाववाचक शब्द है। नौवां वाक्य है, इस कहानी में भारतीय समाज का चित्रण मिलता है। इस वाक्य में रेखांकित किया हुआ पहला शब्द है कहानी, जो एक जातिवाचक शब्द है, और दूसरा शब्द है समाज, जो समूहवाचक है। साथ ही साथ और एक शब्द है चित्रण, जो भाववाचक शब्द है। दसवां वाक्य, सागर का जल खारा होता है। इस वाक्य में रेखांकित किया हुआ पहला शब्द है सागर, जो जातिवाचक है, और रेखांकित किया हुआ दूसरा शब्द है जल, जो एक द्रव्यवाचक शब्द है। दूसरी कृति, पाठ में प्रयुक्त किन्हीं पांच संज्ञाओं को ढूंढकर उनका वाक्यों में प्रयोग कीजिए। पहली संज्ञा है साइकिल, और वाक्यों में प्रयोग, मुझे साइकिल चलाना नहीं आता। दूसरी संज्ञा है जोश। वाक्य, कई लोग जोश में होश खो बैठते हैं। तीसरी संज्ञा रेत। आन्या को सागर तट पर रेत का घर बनाना बहुत पसंद है। चौथी संज्ञा आत्मा, और वाक्य है, प्रत्येक आत्मा परमात्मा का अंश होती है।
पांचवी संज्ञा है बंदर। बंदर और बच्चे एक जैसे शरारती होते हैं। तीसरी कृति है निम्नलिखित वाक्यों के रिक्त स्थानों में उचित सर्वनामों का प्रयोग कीजिए। पहला वाक्य है रिक्त स्थान सार्वजनिक अस्पताल के प्राइवेट वार्ड में है और यह सर्वनाम आता है वे। पूरा वाक्य वे सार्वजनिक अस्पताल के प्राइवेट वार्ड में है। दूसरा वाक्य रिक्त स्थान बाजार जाओ, यह सर्वनाम आता है तुम। पूरा वाक्य तुम बाजार जाओ। तीसरा वाक्य रिक्त स्थान कारखाने में एक ही विभाग में काम करते थे, यह सर्वनाम आता है हम। पूरा वाक्य हम कारखाने में एक ही विभाग में काम करते थे। चौथा वाक्य इसे लेकर रिक्त स्थान क्या करोगे, यह सर्वनाम आता है तुम। इसे लेकर तुम क्या करोगे। पांचवा वाक्य है हृदय रिक्त स्थान है, रिक्त स्थान उदार हो। यह पहले रिक्त स्थान में आता है वही और दूसरे रिक्त स्थान में आता है तुम, और पूरी पंक्तियाँ हृदय वही है तुम उदार हो। छठा वाक्य लोग रिक्त स्थान कमरा स्वच्छ कर रहे हैं, यह आता है सर्वनाम स्वयं। लोग स्वयं कमरा साफ कर रहे हैं। सातवां वाक्य है रिक्त स्थान रिसोर्ट हमने पहले से बुक कर लिया है, यह सर्वनाम आता है यह सर्वनाम आता है वह। वह रिसोर्ट हमने पहले से बुक कर लिया है। आठवां वाक्य है इसके बाद रिक्त स्थान लोग दिन भर पंजी देखते रहे, यह सर्वनाम है हम। इसके बाद हम लोग दिन भर पंजी देखते रहे। नौवां वाक्य है रिक्त स्थान इसके पहले उसे मना करता, यह सर्वनाम आता है मैं। मैं इसके पहले उसे मना करता। दसवां वाक्य है काम करने के लिए कहा है रिक्त स्थान करो, यह सर्वनाम आता है वही। काम करने के लिए कहा है वही करो।
चौथी कृति है, पाठ में प्रयुक्त सर्वनाम ढूंढकर उनका स्वतंत्र वाक्यों में प्रयोग कीजिए। तो पहला सर्वनाम है मैंने और वाक्य है, मैंने रेत का घर बनाया। दूसरा तुझे, वाक्य शिक्षिका ने तुझे बुलाया है मनन। तीसरा वे, वाक्य वे मेरे चाचा है। चौथा कोई, वाक्य बाहर कोई है। पांचवा आप, वाक्य कल आप कहाँ थे। छठा मुझसे, वाक्य माँ ने गुस्से में कहा मुझसे बात मत करो। आठवां उन्होंने, और वाक्य है उन्होंने मुझे घर तक पहुंचाया। नौवां मुझे, वाक्य मुझे नींद आ रही है। अब देखेंगे हम उपयोजित लेखन। निम्नलिखित मुद्दों के आधार पर किसी समारोह का वृत्तांत लेखन कीजिए और मुद्दे हैं स्थान, तिथि और समय, प्रमुख अतिथि, समारोह, अतिथि संदेश, समापन। उत्तर में हम लिखेंगे गांधी जयंती पर गांधी जी का स्मरण। अकोला, तीन अक्टूबर। अकोला के सरदार पटेल विद्यालय में कल दो अक्टूबर को गांधी जयंती समारोह का आयोजन किया गया। विद्यालय में समारोह सुबह दस बजे आयोजित किया जाना था। विद्यालय के विद्यार्थी नौ बजे से ही अपने अपने स्थान पर बैठ गए थे। विद्यालय के सभी अध्यापक मंच पर खादी का कुर्ता पजामा और खादी टोपी पहनकर विराजमान थे। प्रमुख अतिथि के रूप में शहर के वयोवृद्ध गांधीवादी जनार्दन पाटिल उपस्थित थे। मंच पर गांधी जी की तस्वीर सुशोभित हो रही थी। समारोह की शुरुआत वंदे मातरम गीत से हुई। विद्यालय के प्रधानाचार्य राम रतन जोशी ने उपस्थित लोगों का परिचय दिया और देश के लिए गांधी जी के योगदान की चर्चा की। प्रमुख अतिथि जनार्दन पाटिल ने गांधी जी के जीवन की कई घटनाओं के बारे में बताया। उन्होंने गांधी जी के हमेशा सत्य बोलने के बारे, आग्रह के बारे में बताया और कहा कि हमें सत्य के मार्ग पर चलना चाहिए।
अपने लाभ के लिए कभी झूठ का सहारा नहीं लेना चाहिए। विद्यालय के उप मुख्याध्यापक सुधीर देशपांडे ने प्रमुख अतिथि के प्रति आभार व्यक्त किया। राष्ट्रगान के साथ समारोह का समापन हुआ और इसी के साथ हमारा स्वाध्याय पूरा हुआ। ऐसे ही हिंदी विषय के और भी वीडियोस और सभी विषयों के वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारे वीडियोस आप तक जल्द से जल्द पहुंचने के लिए बेल आइकॉन बटन को क्लिक करें। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, आपके दोस्तों में शेयर कीजिए। कोई आपत्ति हो, कोई सुझाव हो या प्रतिक्रिया हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। यह वीडियो।